है। ऐसे में हम सबको एक मंच पर आकर एकजुटता दिखाकर चालीस की चालीस सीटें हम लोग जीते। मेरे मुख्यमंत्री जी के इस गठबंधन में आने से यकीनन ये बात तो हुई है कि जीतों का, जीत का जो मार्जिन है वो हर सीट पे हम लोग हम लोग का बढ़ेगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। चिराग पासवान ने एनडीए के साथ चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। उनका कहना है कि 2024 लोकसभा चुनाव बीजेपी के साथ एनडीए में रहते हुए वो लड़ेंगे। आपको बता दें कि अब एनडीए में चिराग पासवान, नीतीश कुमार, बीजेपी सारे लोग एक साथ हो गए हैं। आपको बता दें कि 2020 में चिराग पासवान ने नीतीश कुमार के खिलाफ विधानसभा चुनाव लड़ा। सभी जगह पे नीतीश कुमार के उम्मीदवारों के खिलाफ उन्होंने अपना उम्मीदवार उतारा, उतारा और इसका परिणाम ये हुआ कि नीतीश कुमार को काफ़ी ज़्यादा नुकसान झेलना पड़ा, उनके विधायकों की संख्या घट गई। अब चिराग पासवान ने कहा है कि वो एक साथ मंच साझा करेंगे। नीतीश कुमार के साथ अब मंच पे खड़ा रहने से उन्हें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि उनका लक्ष्य है नरेंद्र मोदी को फिर से प्रधानमंत्री बनाने का और लोकसभा में 400 सीट जीतने का, एनडीए को 400 सीट जिताने का लक्ष्य चिराग पासवान को है। इसलिए वो नीतीश कुमार के साथ मंच साझा करने से वो नहीं कतराएंगे, उन्हें किसी भी तरह का कोई दिक्कत नहीं है। पहले चिराग पासवान को सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं।
किसको कौन सी सीटें मिलेगी डिसाइड हो चुका है, फॉर्मल बस अनाउंसमेंट हो।
जी, फॉर्मल अनाउंसमेंट बाकी है, बाकी सारी चीज़ें डिसाइड हो चुकी हैं।
चिराग जी एक सवाल ये है,
आपका मुस्कुराहट बता रहा है कि Hajipur आपके पास।
चिराग जी एक सवाल ये है कि अब नीतीश कुमार के साथ भी आपको एक मंच पे खड़ा रहना होगा, एक मंच साझा करना होगा, क्या इसके लिए आप तैयार हैं?
देखिए, लक्ष्य आपको तय करने ज़रूरी हैं और जब आप बड़े उद्देश्य की तरफ अग्रसर होते हैं तो वो उद्देश्य आपकी प्राथमिकता बनता है।
जी।
कई बार कई मौक़ों पर हर किसी ने अपनी अपने मतों को अलग रखकर गठबंधन के हित में, राष्ट्र हित में फैसले लिए हैं। ऐसे में आज की तारीख में जब मैंने कहा कि 40 की 40 सीटें जीतनी हैं, उसमें यकीनन भारतीय जनता पार्टी की एक अहम भूमिका है, मेरे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी की, उनकी, उनके पार्टी की एक अहम भूमिका है, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास की एक अहम भूमिका है, तमाम हमारे सहयोगी साथी इस गठबंधन के जितने भी और घटक दल हैं उन सब की एक अहम भूमिका है। ऐसे में हम सबको एक मंच पर आकर एकजुटता दिखाकर चालीस की चालीस सीटें हम लोग जीते, उस ओर हम लोग को कार्य करना होगा और तभी हम लोग 400 का जो लक्ष्य है उसको हम लोग पूरा कर पाएंगे।
आरजेडी आप लोगों को बुला रही है।
Hajipur को लेकर कोई इशू आपका है अभी भी या पूरा खत्म हो चुका है?
जमुई जमुई से बहुत लोग पूछ रहे हैं, कह रहे हैं कि इस बार क्या हमारे नेता जमुई को रिप्रेजेंट करेंगे या नहीं करेंगे।
कोई इशू नहीं।
या Hajipur से
चौदह उन्नीस में आपने।
ये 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 अब क्योंकि अब सीटों का बंटवारा हुआ है, और बहुत खूबसूरती से आपने प्रश्न पूछा था कि पता चल जाए कि मेरे पास कौन-कौन सी सीटें हैं। <laughs> बट हाँ, जो भी सीटें लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के पास आई हैं उनमें कौन प्रत्याशी होगा ये पार्टी बैठकर इसका फैसला लेगी, पार्टी का संसदीय बोर्ड इसका फैसला लेगा। और वो भी मुझे लगता है it's just a matter of time, because अब अधिसूचना मुझे लगता है जल्द आएगी, तो बहुत जल्द ये सारी बातें भी साझा की जाएंगी।
चिराग जी, चिराग जी, एक साथ होगा।
सर, ये आपने पिछली बार बोला था कि आपके कुछ कंसर्न्स हैं, वो आपने नड्डा जी अमित शाह के सामने अपने कंसर्न्स उठाए, तो उस कंसर्न्स को क्या बीजेपी ने एड्रेस कर लिया है?
They've been well addressed.
You are satisfied?
All the concerns, each and every concern has been very, very, very well addressed.
Chirag ji, Paras ji अब राजनीति से संन्यास लेने का ऐलान कर।
अरे प्रभु,
चिराग जी, चिराग जी, एक सवाल है कि आरजेडी बुला रही है कि आरजेडी कह रही है कि नीतीश कुमार चिराग पासवान को वहाँ कुछ हासिल नहीं होने देंगे। क्या आप लोग, आपको जो आरजेडी की ओर से ऑफर है, आप कैसे देखते हैं इसे?
मैं पुनः मैं दोहराता हूँ, अब हम लोग का लक्ष्य किस तरीके से एनडीए 400 सीटें जीते, जिसमें बिहार का सबसे महत्वपूर्ण योगदान है।
जी।
40 मजबूत सीटें हमारा प्रदेश देता है। अब एक एक सीट पे कैसे हम लोग जीत को हासिल करें, और ना सिर्फ जीत, एक बड़ी जीत। पिछली बार 19 में भी आपने देखा होगा हर सीट पर हम लोग का मार्जिन कितना खूबसूरत था। उस बड़े मार्जिन की जीत और मेरे मुख्यमंत्री जी के इस गठबंधन में आने से यकीनन ये बात तो हुई है कि जीतों का, जीत का जो मार्जिन है वो हर सीट पे हम लोग, हम लोग का बढ़ेगा और एक बड़ी जीत की ओर एनडीए गठबंधन बिहार में और देश में अग्रसर होगा, ये विश्वास है। Thank you भाई।
तो आपने देखा चिराग पासवान ने साफ साफ कहा है कि वो एनडीए में है, उनका लक्ष्य है 2024 लोकसभा चुनाव में एनडीए को 400 सीटों पे जीत दिलाने का। इसलिए वो नीतीश कुमार हों या जितने एनडीए के साथी दल हैं, सभी के साथ मिलकर के वो चुनाव लड़ने को तैयार हैं। दिल्ली से सौरभ राय, live cities.